Hello students, today we learn subject account chapter number 7 dissolution of a partnership firm. Dissolution of partnership firm अपना सेवन लेसन है और partnership बंद हो जाती है, इसके बारे में अपने सीखना है। सबसे पहले अपना फर्स्ट चैप्टर था इंट्रोडक्शन टू partnership. Partnership कैसे स्टार्ट होती है, partnership के क्या रूल्स रेगुलेशन होते हैं वगैरह वगैरह आपने देखा था। फिर देखा था अपनों ने final account of partnership, partnership के फाइनल अकाउंट कैसे प्रिपेयर होते हैं। फिर देखा था वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, partnership में गुडविल किस तरह डिसाइड करते हैं वो। फिर देखा था रिकंस्ट्रक्शन ऑफ partnership, partnership में अगर चेंज आता है तो क्या इफेक्ट होती है। फिर अपने देखा था एडमिशन ऑफ अ पार्टनर, मतलब अगर कोई पार्टनर को एडमिट करता है partnership में तो क्या चेंज आता है। फिर देखा रिटायरमेंट ऑफ अ पार्टनर, कोई partnership में से कोई पार्टनर रिटायर हो जाता है या छोड़ के चले जाता है या डेथ हो जाती है तो partnership में क्या क्या चेंज आता है। और अपना सेवन लेसन है dissolution of a partnership firm, जब partnership बंद हो जाती है तो क्या इफेक्ट आती है। अब dissolution of a partnership firm, ये total eight mark, eight mark का इसका वेटेज है। सबसे पहले सेक्शन ए में एक मार्क, सेक्शन बी में वन मार्क, सेक्शन डी छः मार्क का है, उसमें दो क्वेश्चन आएंगे और एट मार्क इसका वेटेज है, टोटल, टोटल एट मार्क्स है। अब सेक्शन डी में दो क्वेश्चन आते हैं छः मार्क के, तीन तीन मार्क के दो क्वेश्चन आएंगे। अब तीन तीन मार्क में ज़्यादातर जनरल एंट्री आती है, हालांकि ये चैप्टर में से पहले भी जनरल एंट्री आती थी और अभी भी जनरल एंट्री आएगी, इससे लॉन्ग सम गवर्नमेंट ने भी कैंसिल कर दी है। अब इसमें डिसोल्यूशन ऑफ partnership firm में सिर्फ असेट्स और लायबिलिटी के बारे में ही देखना है। अब डिसोल्यूशन मतलब partnership बंद कर देना, तो partnership में जो भी असेट्स है सब बेच डालेंगे और जो भी लायबिलिटी पेमेंट करना आएंगे, ये इसके बारे में ही है। चलो, when disclose, when assets disclose in the book, तो इसकी जनरल एंट्री होगी realisation account debited to assets account. अगर liability when disclose in the book, अगर लायबिलिटी दिखाएंगे तो liability account debited to realisation account. When assets realise, जब असेट्स के पैसे भी मिलेंगे तो cash account debited to realisation account. When paid liability, जब लायबिलिटी पेमेंट करोगे तो realisation account debited to cash account. When partner take assets, जब पार्टनर कोई असेट्स ले जाता है तो partners capital account debited to realisation account. When partner take liability to pay, जब पार्टनर कोई लायबिलिटी पेमेंट करने का बोलेगा तो realisation account debited to partners capital account. ये छः जनरल एंट्री पूरे चैप्टर में आएगी और ये छः जनरल एंट्री तैयार करनी है अपने। Here is the example. Building is disclosed at the time of dissolution rupees 1 lakh, book value is realized. अब बिल्डिंग डिस्क्लोज करिए एक लाख की, तो पहले इसको बेचने के लिए रखेंगे realisation account debited 1 lakh to building account rupees 1 lakh. एक लाख की बिल्डिंग बेचने के लिए रखी है और बुक वैल्यू इज रियलाइज, इसके पूरे पूसे, पे, पूरे पैसे मिल गए अपने को, तो cash account debited to realisation account rupees 1 lakh.
फिर at the time of dissolution loan is disclose rupees fifty thousand book value is paid. अब लोन अपने लिए क्या होती है? लायबिलिटी होती है। लोन अपने लिए लायबिलिटी होती है, तो इसकी general entry loan account debited to realisation account. Liability अपने रियलाइजेशन में क्रेडिट करेंगे, loan account debited to realisation account. अब उसकी बुक वैल्यू पे करी, यानी जो पैसे थे सब अपनों ने पेमेंट कर दिए, तो इसकी जनरल एंट्री लायबिलिटी पेमेंट करने की general entry realisation account debited to cash account. फिर at the time of dissolution book value of motor car is rupees eight eighty thousand and one partner is decided to take over by book value. अब डिसोल्यूशन के टाइम पे मोटर कार की वैल्यू अस्सी हज़ार थी और एक पार्टनर उसको ले जाने का बोलता है, तो पहले बेचने के लिए रखेंगे realisation account debited to motor car account, और अब इसको पार्टनर ले जाता है तो partners capital account debited to realisation account eighty thousand. फिर one partner to take creditor rupees fifty thousand and paid by him. अब एक पार्टनर क्रेडिटर ले जाने का बोलता है, उनको पेमेंट करने का बोलता है, तो क्रेडिटर अपने लिए लायबिलिटी होती है, creditor account debited to realisation account fifty thousand, और उसको पार्टनर ले जाने का बोलता है realisation account debited to partners capital account. Her general entry में रियलाइजेशन आएगा। At the time of dissolution book value of goodwill is rupees ten thousand, no amount is realise. अब गुडविल की वैल्यू टेन थाउजेंड थी, तो गुडविल अपने लिए क्या होती है? इनटेंजिबल असेट से realisation account debited to goodwill account ten thousand. अब उसकी बुक वैल्यू की कोई रियलाइज होए ना होए, उसकी सेकंड जनरल एंट्री नहीं करने की। गुडविल अपने लिए इनटेंजिबल असेट्स है, इनटेंजिबल असेट्स की अगर रियलाइजेशन की कोई अमाउंट नहीं बोली है या उसकी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तो उसकी सेकंड जनरल एंट्री नहीं करने की। At the time of dissolution machine rupees seventy thousand, no information about is realise. अब मशीन अपने लिए टेंजी टेंजिबल असेट्स है, तो realisation account debited to machine account, पहले रियलाइजेशन में डेबिट करी, अब उसकी मशीन की बेचने की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, no amount no information about is realise, उसके पैसे मिलने की कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो अभी उसकी जनरल एंट्री होगी सेकंड जनरल एंट्री, पूरे पैसे मिलेंगे, cash account debited to realisation account seventy thousand. Okay student, आज अपनों ने देखा डिजोल्यूशन ऑफ partnership, उसमें छः जनरल एंट्री सबसे मेन है असेट्स और लायबिलिटी की। व्हेन असेट डिस्क्लोज करेंगे तो realisation account debited to assets account, और लायबिलिटी डिस्क्लोज करेंगे तो liability account debited to realisation account. अगर असेट्स के पैसे मिलेंगे तो cash bank account debited to realisation account, और लायबिलिटी पेमेंट करेंगे तो realisation account debited to cash account. When partner take over the assets, the partner's capital account debited to realization account. When partner take liability to pay, realization account debited to partner's capital account. Student, तुम्हें सम नंबर फाइव और सिक्स करना है होमवर्क में। Thank you.